पूर्वा फालगुनी नक्षत्र में साम साथ बजकर दस मिनट तक चलते रहेंगे पूर्वा फालगुनी नक्षत्र में प्रवेश कर जाएंगे पूर्वा फालगुनी नक्षत्र के नक्षत्र स्वामी सुक्रदेव हैं आज के जन्मे जातक सुंदर, कांतिवान, गंभीर, साहसी, स्वाभिमानी और यातराप्रिय मानसिक्ता के होते हैं ऐसे जातक उदार हिर्देवाले, इमानदार कला प्रेमी, फिल्म, कथा और संगीत में रुची रखने वाले, बहमूल वस्त्रों और आभुश्णों के प्रेमी, शेयर तथा लाटरी इत्यादी में रुची रखने वाले, विश्वास पात्र और उच्चा विलासी भी होते है यदि सहयोगी लगन रहा, सूर्य और सुक्र की स्थिती अनकूल रही तो पूर्ण सफल होंगे, चंद्रमा आज पूरे दिन सिंग रासी में ही चलते रहेंगे, जिसके रासी स्वामी सूर्य देव है मेश रासी वाले जात्मों को कारेशेत्र की अनकूलता मन मुताविक बनी रहेगी, नए लोगों से संपर्ख होंगे, लाव के नए अवसर सामने आएंगे, साजेदारी सफल रहेगी, बच्चों की जिम्मेदारियां पूरी होंगी और आठिक लाव हो सहयोग मिलता रहेगा मगर कुछ मामलों में आज का दिन चिंता को बढ़ाने वाला होगा, योजनाय बलवती होंगी लेकिन काम करने की गती प्रभावित होगी, आला से प्रधान मानसिक्ता संपर्भावित है, मगर अध्यान अध्यापन में सहयोग मिलता रहेगा, बिद्यार्थियों के लिए आ मानसिक संतुष्टी मिलेगी और मन मुताबिक काम होते रहेंगे, दिढ़ इच्छा सक्ती और उत्साह में बिद्धी होगी, मित्रों से सहयोग वा आर्थिक लाव संभावित है, योजनाओं को लागू करने में सफलता मिलेगी, कुछ रुके हुए काम ही संपन हो सकते हैं, बच्चों के विषय में आत्मिश्वास बढ़ेगा और वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा, अध्यन अध्यापन में सहयोग और सफलता मिलेगी, सामाजिक प्रतिष्ठा बरकरार रहेगी, मगर स्वास सम्मंद्री आवर्शक साउधानी बनाए रखे मिथुन राशिवाले जात्कों को अपनी दिढ़िच्छा सकती और आपनिश्वास का पूरा सहयोग मिलता रहेगा, कारियोजनाओं को सुचारू ढंग से पूरा करने में परिवारी जनों और सहयोगियों की प्रेरणा मिलती रहेगी, नई कारियोजनाओं के प्रस्ताव औ अभिकारियों का सहयोग बना रहेगा, किसी महत्पूर्ण काम के पूरा होने से सामाजी प्रतिष्ठा में बिद्धी होगी और नीजी संबंद प्रगाड होगी करक राशिके जात्कों के लिए आज का दिन धन संबंदी मामलों पर केंदेत रहेगा और आर्थिक लाव के बैकल्पिक मार्गों की मानसिक्ता बनी रहेगी आप अपने कारिच्छत में सफल रहेंगे और साजेदारी सफल रहेगी भागेवस नई योजनाओं के प्रस्ताव भी आ सकते हैं निजी निवेश के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा पारिवारिक दाइत्र में मानसिक दबाव महसूस होगा विद्यातियों के लिए आज का दिन मेहनत भरा होगा भावनात्मक रिष्टों में उतार चड़ाव संभावित है मधूर संभ़नों का ख्याल रखें और स्वास संभ़न्दी मामलों में सावधानी रखनी चाहिए साथ ही वाहन सावधानी से चलाएं सिंग रासी वाले जात्कों के लिए आज का दिन आपके जिज़ेश्छा सकती और आत्मिश्फास को बढ़ाने वाला होगा महिला वर्ग से लाभा और आर्थिक इस्तिती संतोस जनक रहेगी अपने अतिरिक तूर्जा का इस्तेमाल रचनात्मक कारियों में करते जाएं लाभ मिलता जाएगा मगर विवादित मामले संभावित हैं जिसमें सावधानी अपैक्षित है हाला कि मित्रों का सहयोग बना रहेगा, विद्याखियों के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा सिख्षा प्रतियोगिता में सफलता मिलेगी, बुजूर्गों का आसिरवाद और पारिवारी पेरणा बनी रहेगी मगर स्वास संबंधी आवस्थक सावधानी बनाए रखे कन्या राशी के जात्कों के लिए अनावस्थक धन खर्च और नकारात्मक विचारों के उतार चड़ाओ का संकेत मिलता है मगर ब्यावसाई कुन्नक्ति का दोर जारी रहेगा, मित्रों और सहीयोगियों से सकारात्मक पेरणा मिलती रहेगी सरकारी कामकाजपूरे होंगे और संबंधित मामलों में यात्रा संभावित है साजेदारी लावधायक रहेगी और आठिक सहीयोग मिलता रहेगा विरोधियों से सावधानी अपेक्चित है, आर्थिक मामलों में विवाद संभाव है अध्यन अध्यापन के लिए आज का दिन सामाने रहेगा, प्रयास जारी रखें खान पान में सुधार और पेड संबंधी समस्याओं से सावधानी अपेक्चित है तूला राशी के जात्कों को आर्थिक लाव की स्थिती बनी रहेगी और आए संबंधी नए विकल्प तैयार होंगे चंद्रमा का शुक्र के नक्षत में होना सहयोगी प्रिष्ट हूनी तैयार करेगा मगर अपनी कार योजनाव में सावधानी अपेक्चित है नई कार योजनाव के प्रस्ताव सामने आएंगे जिसमें सरकारी विवाद और उचित दिशा निर्गेस में रुकावट संभावित है हलाकि आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा सिक्षा प्रत्योगिता के छेत में सफलता संभावित है वाद विवाद और नकारात्मक विचारों वाले ब्रत्यों से दूर रहें और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा ब्रिश्चिक राशी वाले जात्कों की कार योजनाव के स्रीजन की मानसिक्ता बनी रहेगी कारी छेत्र में अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा संबंदित मामलों में यात्रा भी संभावित है रुके हुए काम संपन्न होंगे ब्यावसाई की योजनाओं के नए प्रस्ताव सामने आएंगे और उसमें मिवेश लावदायक रहेगा हाला कि नीजे जीवन में बैवधान संभावित है संतान संबंदि मामलों में खर्च मगर नए विस्तों का प्रस्ताव मिल सकता है पारिवारी प्रेणा मिलती रहेगी नकारात्मक विचारों वाली लोगों से दूरी बना कर रखे और दिन्चर्या में खान पान को संतुलित रखे भनू राश्य वाले जातक कारे छेतर में अनुकूल महसूस करेंगे मगर स्वास संबंदी सावधानी रखनी चाहिए आपकी कारे उर्या अधूरे पड़े कामों को निप्ताने के प्रतिकेंदित रहेगी और रचनात्मक प्रया सावधानी रखे हाला कि आठिक पख्श अनुकूल रहेगा ब्यावसाइक मामलों में आपका काम सुचारू धंग से चलता रहेगा साजेदारी के कामों के लिए आज का दिन अनुकूल है विद्याथियों के लिए आज का दिन सामान रहेगा संतान पक्ष से सुखत समाचार मिल सकता है नीजी संबन प्रगाड होंगे और पारिवारिक दायति की पूर्थी होगी मकर राशी वाले जात्कों के मानसिक ध्रम का दौर समाप्त होगा और ब्रतिगत प्रतिष्ठा में प्रिध्धी होगी मंगल का उत्ताह और गुरु की प्रेरणा से उनती में सहयोग और आथिक लाव में प्रिध्धी होगी मित्रों से सहयोग और संतान के प्रतियात मिश्वास में प्रिध्धी होगी चंद्रमा के आठवे घर में चलने की वजह से मन में अनावस्वक चिन्ता, कुछ कामों में रुकावट और भैग रस्तता संभावित है शिक्षा प्रत्योगिता में सहयोग मिलेगा, अपने स्वास परावस्वक सावधानी बनाए रखें और वाहन सावधानी से चलाएं कुम्भरासि के जातकों के लिए आज का दीन अनकूल रहेगा, आर्थिक पक्ष के विकास और साजेदारी के प्रति सहयोग मिलेगा, मगर स्वास संभाण्धी उतार चड़ाव संभावित है ब्यावसाई का अनकूलता बनी रहेगी, दिढ़ विश्वास और कारे चमता में बिद्धी होगी, सासन सत्वाव और रिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा, बिरोधियों से सावधानी अप्यक्षित है, सिक्षा प्रत्योगिता में मेहनत करनी पड़ेगी, वैवाहिक मामलो के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा, परिवार में हर्स और प्रसंदता का माहौल बना रहेगा, मगर स्वास सम्मंधि सावधानी अप्यक्षित हैं और वाहन सावधानी से चलाएं मीन राशी वाले जात्रों के लिए स्वास संबंधी मामलों में सावधानी रखनी चाहेगी और नकारात्मक विचारों के प्रती मानसिक्ता बनी रहेगी आथिक लेंदेन के प्रती भी सावधानी अपेक्षित है ब्यावसाइक लाव मिलने से मन में उत्साह और कारी और जनाव को बढ़ाने की प्रेहना मिलेगी अथिक जोखिम वाले काम उचित नहीं होंगे नीजी पारिवारिक दिश्टों में सावधानी अपेक्षित है सरकारी कामकाज से लाव संभव है बिद्याथियों के लिए आज का समय संगस भरा हो सकता है पर्यास जारी रखें और आपसी संबंधों में मधूरता काइम रखें आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलेंगे ओम नमाशिवाय